नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का आपके अपने चैनल पर। दोस्तों आज हम बात करने वाले हैं आपके बीएसटीसी के एग्ज़ाम के बारे में कि आपका जो रिज़ल्ट है वो यहाँ पर कब आने वाला है। साथ ही दोस्तों हम बात करने वाले हैं कि आपकी जो कट ऑफ है वो कितनी जा सकती है, यानी कि दोस्तों कितने नंबर वालों को यहाँ पर सिलेक्शन होने वाला है, कितने नंबर वालों को यहाँ पर कॉलेज मिलने वाली है, किन किन विद्यार्थियों को यहाँ पर एडमिशन होने वाला है। तो दोस्तों उसके लिए वीडियो को पूरा एंड तक देखना है और जिसने भी चैनल को सब्सक्राइब नहीं कर रखा है वह अभी चैनल को सब्सक्राइब कर लें, जिससे कि बीएसटीसी के एग्ज़ाम के रिगार्डिंग आपको लेटेस्ट अपडेट सबसे पहले यहाँ पर मिल सकें। तो दोस्तों चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। तो दोस्तों आप बीएसटीसी के एग्ज़ाम के रिगार्डिंग लेटेस्ट अपडेट यहाँ से प्राप्त कर सकते हैं R N study Masala dot com website से। यहाँ पर आपको गूगल पर सर्च करना है आर एन स्टडी मसाला, जिसका लिंक आपको इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया गया है। तो दोस्तों यहाँ आपके सामने स्क्रीन पर एक दोस्तों एक न्यूज़पेपर की कटिंग यहाँ पर दिख रही है, जिसमें यहाँ पर साफ साफ लिखा गया है कि प्री डी एल एड चार सौ प्लस अंक वालों को आसानी से मिल सकता है एडमिशन। दोस्तों आपका एग्ज़ाम समाप्त हो चुका है और यहाँ पर एक न्यूज़पेपर में आ चुका है कि आपका जो कट ऑफ है वो कितनी रह सकती है। यानी दोस्तों यहाँ पर अजमेर से जो खबर मिल रही है कि आपके जो नंबर है, यानी कि 400 प्लस जिसके भी नंबर है वो यहाँ पर आसानी से उनको एडमिशन मिल सकता है। यहाँ पर दोस्तों बात करें आपके पेपर के बारे में कि आपका जो पेपर का लेवल है वो क्या रहा था। तो दोस्तों आपका जो पेपर है वो यहाँ पर जो है ईजी टू मॉडरेट रहा, ठीक है ना, यानी कि ईजी टू मॉडरेट आपका जो पेपर रहा था। एंड यहाँ पर दोस्तों हम बात कर सकते हैं कि आपका जो पेपर है वो यहाँ पर समाप्त हुआ था, यानी कि 600 नंबर का पेपर था। अब 600 में से हमें कितने नंबर लाने होंगे जिससे कि हमारा यहाँ पर आसानी से सिलेक्शन हो जाए, हमें यहाँ पर नज़दीकी कॉलेज मिल जाए। तो दोस्तों यहाँ पर हम सबसे पहले दोस्तों मैं पहले बात कर लेता हूँ कि आपके रिजल्ट के बारे में, क्योंकि विद्यार्थियों को डाउट रहता है कि हमारा जो रिजल्ट है वो यहाँ पर कब जारी किया जाएगा। तो दोस्तों यहाँ पर रिजल्ट के बारे में बात करें तो अगर हम यानी जो पिछले साल के डेटा के बारे में बात करें तो पिछली बार आपका जो एग्ज़ाम हुआ था दोस्तों वो यहाँ पर एक सॉरी आठ अक्टूबर को एग्ज़ाम हुआ था, ठीक है ना, आठ अक्टूबर को एग्ज़ाम लिया था और आपका जो रिजल्ट है दोस्तों वो एक नवंबर को आपका जो रिजल्ट है वो यहाँ पर जारी किया गया था। यानी दोस्तों कम से कम दोस्तों यहाँ पर जो लगे दिन वो यहाँ पर यानी कि आपका जो दिन लगते हैं वो पच्चीस से तीस दिन के जो है रिजल्ट यहाँ पर जारी हो जाता है, ठीक है ना। कम से कम दोस्तों एक महीने में आपका परिणाम आ जाता है। वहीं अब की बार बात करें तो अब की बार हमारा रिजल्ट कब आ सकता है दोस्तों, तो यहाँ पर देखो पिछली बार क्या था कि सेशन जो है लेट हुआ था, इस कारण से दोस्तों यहाँ पर जल्दी यहाँ पर परिणाम आया था। लेकिन अब की बार जो एग्जाम हुआ वो यहाँ पर 28 अगस्त को एग्ज़ाम लिया गया, ठीक है ना, 28 अगस्त को एग्ज़ाम हुआ दोस्तों। तो यहाँ पर अब की बार जो रिजल्ट है वो यहाँ पर आने के क्या क्या चांसेस रह सकते हैं दोस्तों।
जो आपका परिणाम आएगा वो सितंबर के लास्ट वीक में, ठीक है ना। यहाँ पर जो सितंबर के जो लास्ट वीक है उसमें आपका परिणाम जारी हो जाएगा। कम से कम मान करें दोस्तों यहाँ पर पच्चीस सितंबर तक आपका, यानी पच्चीस सितंबर के बाद जो है आपका परिणाम आ जाएगा। ये आपकी तारीख रहने वाली है, ठीक है। हालांकि इससे पहले भी आ सकता है, ठीक है ना, लेकिन इसके रिगार्डिंग कोई अपडेट आएगा तो मैं आपको बताऊंगा टेलीग्राम पर, तो आपको टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन कर लेना। तो यहाँ पर हम बात कर रहे हैं दोस्तों कट ऑफ क्या रह सकती है। दोस्तों यहाँ पर देखिएगा आपको जिसके फोर यानी कि चार सौ से ज़्यादा नंबर है वो अपने आप को सेफ मान लीजिएगा कि मेरा तो होने वाला ही है, ठीक है ना। जिसके भी चार सौ नंबर आए, अब दोस्तों यहाँ पर उनका तो हो जाएगा। मुसीबत कहाँ आती है, जब विद्यार्थियों के तीन सौ नंबर आते हैं, किसी के तीन सौ बीस, तीन सौ पचास, तो दोस्तों वह यहाँ पर असमंजस की स्थिति आती है कि यहाँ मेरा होगा कि नहीं होगा। तो दोस्तों यहाँ पर मैं बात करता हूँ आपका पेपर इस प्रकार से, ठीक है ना, ये आपके इतने नंबर थे और राजस्थान जीके के क्वेश्चन जो है इस प्रकार से, जैसे यहाँ पर राजस्थान प्रथम वंदे मातरम यानी कि वंदे भारत जो है ट्रेन लगी थी, बड़ी ट्रेन जो थी यहाँ पर सैंतीस सवाल आए थे। तो ये तो आपको एक क्वेश्चन के बारे में रह गया, लेकिन कट ऑफ का क्या क्राइटेरिया है, कितनी की जो कट ऑफ रह सकती है। तो दोस्तों यहाँ पर मैं बात करता हूँ कट ऑफ के बारे में। तो दोस्तों यहाँ पर हम बात करें कट ऑफ के बारे में कि कट ऑफ कितनी क्या रह सकती है, ठीक है ना। तो दोस्तों ऐसा कोई नहीं है कि ऑफिशियली कट ऑफ नहीं निकलती है कि भी देखो विभाग जो है ना ऑफिशियली कट ऑफ जारी नहीं करता कि इतने नंबर वालों को कट ऑफ मिली, ठीक है ना। ये कोई कंपटीशन का एग्जाम थोड़ी ना है कि यहाँ पर इतनी भर्ती थी, इतने पद थे, इतने जनों को लेना है और इतनी कट ऑफ निकाल दी। नहीं, यहाँ पर अलग अलग कॉलेजें मिलती है। हम दोस्तों अनुमान लगा सकते हैं कि भाई इतने नंबर वालों को कॉलेज मिली, ठीक है ना। जैसे कोई पिछले साल का कोई विद्यार्थी है उसको चार सौ बीस नंबर पर यानी गृह जिला मिला है, तो हम आइडिया लगा सकते हैं कि भाई इतने नंबर वालों को गृह जिला मिला है, उससे कम नंबर वालों को यहाँ पर कॉलेज बाहर मिली है, तो आइडिया लगा सकते हैं, ठीक है ना। तो अब की बार दोस्तों क्या रह सकता है दोस्तों, अगर हम बात करें दोस्तों यहाँ पर जनरल कैटेगरी से, तो अगर आपके दोस्तों यहाँ पर चार सौ प्लस मार्क्स है ना तो आप अपने आप को सेफ मानिएगा। अगर आपके दोस्तों यहाँ पर आप ओबीसी कैटेगरी से बिलोंग कर रहे हैं, ठीक है ना, और ओबीसी है, ईडब्ल्यूएस है, ठीक है ना, तो यहाँ पर आप मान के चल सकते हैं, ठीक है ना। अगर आपके नंबर आ रहे हैं तीन सौ पचासी प्लस तो यहाँ पर आप सेफ जोन माने। अगर आप एससी कैटेगरी से हैं दोस्तों तो तीन सौ सत्तर नंबर तक आपके आ रहे हैं। एसटी कैटेगरी से दोस्तों हैं, अगर आपके तीन सौ साठ नंबर भी आ रहे हैं ना तो अपने आप को सेफ मानिएगा, इतने नंबर पर आपका सिलेक्शन हो जाएगा, ठीक है ना। फिर दोस्तों जो यहाँ पर अलग अलग अदर कैंडिडेट यानी कैटेगरी वाइज है तो उसकी भी आप देख लेना। अगर हम बात करें ई डब्ल्यू एस कैटेगरी, तो यहाँ पर जो ई डब्ल्यू एस क्या है, ई डब्ल्यू एस की जो कट ऑफ यहाँ पर मान के चले दोस्तों तीन सौ नब्बे तक आप मान चलें, ठीक है ना, उससे कम भी थोड़ा कर लीजिएगा, ठीक है। तो ये आपको क्राइटेरिया यहाँ पर जो रहने वाला है, इतने नंबर वालों के यहाँ पर कट ऑफ जो है जा सकती है, ठीक है दोस्तों। तो ये दोस्तों मान के चलें कि इतनी कट ऑफ रह सकती है। दोस्तों कट ऑफ में क्या है कि देखिएगा यहाँ पर अब किसी किसी विद्यार्थी के दोस्तों तीन सौ पचास नंबर पे अगर वो ओबीसी कैटेगरी से हैं तो उसका भी सिलेक्शन होता है, होता है दोस्तों सिलेक्शन, ठीक है ना। यहाँ पर तीन सौ पचास नंबर वालों का भी सिलेक्शन होता है, इनकी कॉलेज मिलती है, लेकिन क्या है उसको दूसरे ज़िले में कॉलेज मिलती है, ठीक है ना, किसी दूसरे ज़िले में, ठीक है ना। जैसे आप मान लीजिए जयपुर के, ठीक है ना, अब अगर आप जयपुर के हैं तो आप क्या चाहेंगे कि मुझे जो कॉलेज मिले वो जयपुर मिले। तो अगर आपको जयपुर में कॉलेज चाहिए यानी खुद के गृह जिले में चाहिए, होम डिस्ट्रिक्ट में अगर आपको कॉलेज चाहिए तो आपको ज़्यादा नंबर लाने पड़ेंगे।
अगर आपके नंबर दोस्तों इतने नंबर बन रहे हैं तो आपको अपने गृह जिले में कॉलेज मिल जाएगी, ठीक है दोस्तों, आपको अपने गृह जिले में कॉलेज मिल जाएगी। लेकिन अगर आपके नंबर इससे कम है, जैसे कि कोई ओबीसी वाला बंदा है उसके अगर 350 नंबर है, ठीक है ना, अगर ओबीसी का कोई स्टूडेंट है उसके 350 नंबर आ रहे हैं तो उसको खुद के ज़िले में यानी कि कॉलेज नहीं मिलेगी, किसी दूसरे ज़िले में कॉलेज मिलने के चांसेस रह सकते हैं, ठीक है ना दोस्तों। अब दोस्तों अगर बात करें पिछली बार तो एक बार दोस्तों यहाँ पर 360 नंबर वाला, ठीक है ना, 360 नंबर का था दोस्तों, और एससी कैटेगरी का विद्यार्थी था, उसको खुद के गृह जिले में कॉलेज मिली है, ठीक है दोस्तों, यानी ये जो है कॉलेज का रहने वाला है। बाकी आप कमेंट करके बताएं कि आपके कितने नंबर बन रहे हैं, आपका नाम क्या है, आपकी कैटेगरी क्या है और कितने मार्क्स आ रहे हैं, वो कमेंट करके ज़रूर से बताएं, जिससे कि दोस्तों हम एक कट ऑफ का और दोस्तों एक अनुमान, एक यहाँ पर जो है एग्जिट पोल निकाल सके कि क्या कट ऑफ रह सकती है, ठीक है दोस्तों। तो इस प्रकार से रहने वाला है। आप कमेंट करके बताएँ दोस्तों कि आपके यहाँ पर कितने मार्क्स बन रहे हैं, ठीक है। अगर जिसके दोस्तों यहाँ पर 400 नंबर तक है वो यहाँ पर सेफ जोन में बिल्कुल उनके जो है सिलेक्शन होने वाला है, उनको कॉलेज नज़दीकी कॉलेज यहाँ पर मिलने वाला है, ठीक है ना। बाकी आप कमेंट करके बताना कि आपके जो कितने क्या नंबर बन रहे हैं। और टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन कर लेना जिससे कि आपको एग्जाम के रिगार्डिंग अपडेट मिले। और इस चैनल से दोस्तों यहाँ पर जुड़ जाना है, सब्सक्राइब कर लेना, जिससे कि जैसे आपकी जो काउंसलिंग होगी दोस्तों, काउंसलिंग किस प्रकार से करानी है। अब कोई कोई विद्यार्थी दोस्तों क्या है कि नंबर अच्छे आते हैं लेकिन वो काउंसलिंग सही कराते नहीं, इसलिए उनको कॉलेज मिलती नहीं है। और ऐसा विद्यार्थी बहुत सारे होते हैं जिनके दोस्तों नंबर कम होते हैं लेकिन वो अच्छे से काउंसलिंग करवाते हैं तो उनको जो है कॉलेज मिल जाती है। तो हम बात करने वाले हैं आगे काउंसलिंग के बारे में कब जो है शुरू हो सकती है, ठीक है ना, तो उसके बारे में आपको अलग से वीडियो मिल जाएगा। तो आप चैनल को सब्सक्राइब कर लें, नोटिफिकेशन बेल को प्रेस कर लीजिएगा। तो दोस्तों इस वीडियो में इतना ही, फिर मिलेंगे आप सभी से नेक्स्ट वीडियो में। तब तक के लिए जय हिंद और वंदे मातरम।